Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे hindi sahitya BA second year third semester के छात्र छात्राओं के लिए, खास करके ये ऐसे विश्वविद्यालयों के लिए खास करके यह वीडियो है जिनकी परीक्षाएं अभी नहीं हुई हैं। एक विश्वविद्यालय उसकी परीक्षा हो चुकी है, उस विश्वविद्यालय का नाम है राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी। उसमें पचहत्तर प्रश्न पूछे गए थे ऑब्जेक्टिव टाइप के। कल परीक्षा हुई है आपकी, ठीक है, और आज मैंने सोचा कि इसकी Answer key दे दी जाए ताकि जो बाकी विश्वविद्यालय हैं जिनकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव फॉर्म में होने वाली है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, ना कि केवल ऑब्जेक्टिव वालों की बल्कि सब्जेक्टिव वालों के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा यह वीडियो। इसलिए होगा चूँकि बहुत ज़्यादा जानकारी आपको पता चल जाएगी और ये भी पता चलेगा कि आपकी परीक्षा में कैसे प्रश्न पूछे हैं। और ख़ास सबसे महत्वपूर्ण बात यह है इस पेपर को सॉल्व करवाने का कि जो मेरे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर होते हैं वहाँ से लगभग और लगभग नब्बे से पंचानबे परसेंट जो प्रश्न हैं आपके वो हूबहू आ चुके हैं। सेवेंटी प्रश्न पूछे, सेवेंटी फाइव प्रश्न पूछे गए, यानी पचहत्तर प्रश्न पूछे गए हैं, उनमें से लगभग और लगभग बहत्तर से तिहत्तर प्रश्न आप देखेंगे तो हमारे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से ही प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। यानी सभी प्रश्नों को मैंने एक प्रकार से पहले से करवा रखा है। हमने तीन ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर दिया था आपका, उसी तीनों से आपकी परीक्षा आई है। और कल जो है परसों हमने यानी आपकी परीक्षा यानी तेरह तारीख को जो एक प्रकार से आपकी परीक्षा चौदह तारीख को थी, तो तेरह तारीख को हमने एक आपको वो दिया था, क्या बोलते हैं उसको, यानी एक महामैराथन क्लास दी थी, यानी कि महासंग्राम सीरीज। महासंग्राम वीडियो से एक ही वीडियो देख लेंगे अगर तो आपका पूरा का पूरा फंस गया है केवल उसी से, ठीक है। आप जानने का प्रयास करते हैं कौन कौन से प्रश्न आए थे, देखेंगे। बीए यहाँ पर आप देख सकते हो भाई, ba 3rd Semester के बारे में बता रहा हूँ। ba 3rd Semester यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। दो हज़ार बाईस तेईस की परीक्षा हुई है hindi gadya की, ठीक है। ये पूरा देख सकते हो। समय आपको कितने घंटे का दिया जाता है, डेढ़ घंटे का। अगर ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी तो डेढ़ घंटे की होगी या दो घंटे की होगी, ठीक है। अगर बात की जाए लिखित परीक्षा होती तो तीन घंटे की होती। क्लियर समझ में। पच, अंक आपका पचहत्तर था और पचहत्तर प्रश्न भी थे। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पेपर दिखाई पड़ रहा होगा, सारा चीज़ आप पूरा पढ़ सकते हो। यहाँ पर हर एक चीज़ लिखा हुआ है कि प्रश्न पुस्तिका को तब तक ना खोलें जब तक आपसे कहा ना जाए। प्रश्न पुस्तिका में पचहत्तर प्रश्न है। परीक्षार्थी को किन्हीं पचास प्रश्नों को दी गई ओ एम आर उत्तर पत्र पर ही हल करना है, यानी पचास प्रश्न इनमें से हल करने थे। परीक्षार्थी द्वारा पचास से अधिक प्रश्नों को हल करने की स्थिति में प्रथम पचास उत्तरों को ही मूल्यांकित किया जाएगा। सभी प्रश्नों के अंक समान है, यानी पचहत्तर नंबर की जो एक प्रकार से ये पचहत्तर क्वेश्चन पूछे गए गए थे उनमें से केवल पचास प्रश्न आपको करने थे। इसी प्रकार से प्रत्येक विश्वविद्यालय मतलब प्रत्येक पेपर के यानी प्रत्येक सब्जेक्ट के पेपर आपके होंगे, यानी कि उनमें से पचहत्तर प्रश्न पूछा जाएगा, उनमें से केवल पचास प्रश्न आपके करने होंगे। जो पचास प्रश्न अगर आप मान लेते हैं पचास प्रश्न से अधिक आपने कर दिया तो आप जो है शुरुआत के यानी वो जो है एक नंबर से लेकर के पचास तक देखेंगे, उनमें से जो गलत होगा वो गलत काट देंगे, जो सही होगा सही काट देंगे। तो इसीलिए आपको आपको करना क्या है, खास करके राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय के अदर सब्जेक्ट के जो पेपर होने वाले उसमें आपको ऐसे ऐसे पचास प्रश्नों को चुनना है जो कि आपको आ रहे हों, ठीक है। और मेरे हिसाब से लगभग और लगभग आप हंड्रेड परसेंट करके आए होंगे अगर मेरी मॉडल पेपर को देखा होगा। पचास क्वेश्चन तो आपके बड़े आसानी से हो गए, पच्चीस प्रश्न आपको छोड़ के क्रिया आना था, ठीक है। चले अगर कर दिए तो कोई दिक्कत की बात नहीं, उसको उसको लेकर के परेशान मत होइएगा, कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। कर देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत कब होगी कि शुरुआत के एक से लेकर के पचास तक की तब गिनती होगी, इसी में जो सही होगा वही मान्य होगा, ठीक है। तो इसीलिए मेरा कहना मानिए कि आपको पहले जो जो आ रहा हो उसको आप लोग अंडरलाइन कर लें, उसके बाद में फिर उस प्रश्न का उत्तर लिखने का मतलब उत्तर देने का प्रयास करें। देखिए विस्तार से हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे, हर एक प्रश्नों का जो है उत्तर बताने का प्रयास। पहला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सी जो है राहुल सांकृत्यायन की रचना नहीं है। देखिए तो राहुल सांकृत्यायन की इनमें से कौन सी रचना है, देखिए मेरी तिब्बत यात्रा जो है आपसे यहाँ पर नहीं पूछ रहा है, तो मेरी तिब्बत यात्रा राहुल सांकृत्यायन की है। रूस में पच्चीस मास ये भी राहुल सांकृत्यायन जी की ही यात्रा वृत्तांत है, और मेरी यूरोप यात्रा ये भी इन्हीं की है। इसके अलावा अगली जो रचना है चीड़ों पर चांदनी, चीड़ों पर चांदनी ये निर्मल वर्मा की रचना है, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, ये राहुल सांकृत्यायन का नहीं है। तो जिन छात्र छात्राओं ने डी लगाया उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जिन्होंने भी डी लगाया उनका करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। देखिए मैं एक दो चलूँगा एक प्रकार से, तो देखिए यहाँ पर चौथा प्रश्न है तो मैं तीन तक पहले हल करवाऊंगा फिर यहाँ पर आऊँगा, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न आपका है, दूसरा प्रश्न देखने का प्रयास करेंगे सभी लोग। दूसरा प्रश्न देखिएगा, भोला राम की पत्नी, देखिए प्रश्न, भोलाराम की पत्नी के अनुसार भोलाराम की बीमारी क्या बीमारी थी? तो वहाँ पर जब आप कहानी पढ़े होंगे तो उसमें आपको ये भोलाराम का जीव एक व्यंग है, ठीक है, कहानी हरशंकर परसाई की। तो भोलाराम का जीव जी मतलब भोलाराम की पत्नी कहती है, जब नारद पूछते हैं कि भोलाराम की बीमारी क्या है तो बताती है कि गरीबी ही बीमारी है। ऑप्शन नंबर इसका ए लगा दीजिएगा। जिन छात्र छात्रों ने ए लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप देखेंगे, तीसरा नंबर प्रश्न है, कलम का सिपाही किसे कहा गया है बाबू? तो कलम का सिपाही किसको कहा गया है? प्रेमचंद को कलम का सिपाही कहा गया है। कलम का सिपाही लिखा किसने है? तो किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो कलम का सिपाही किसे कहा गया? प्रेमचंद जी को कहा गया। क्लियर, समझ में आ गई बातें? तो कलम का सिपाही जिसने प्रेमचंद लगा उनका करेक्ट आंसर है। C option is right answer. आगे बढ़ने का प्रयास। <clears throat> चौथा प्रश्न आप देखेंगे, चौथा प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? तो कलम का सिपाही जो है एक जीवनी विधा की रचना है। जीवनी विधा, जीवनी वो होती है जब किसी एक बड़े लेखक की एक प्रकार से आत्मकथा को या किसी बड़े लेखक की जीवन की स्टोरी मतलब उसकी जो होती है उसको जब कोई दूसरा व्यक्ति लिखता है तो वो जीवनी होती है। आत्मकथा वह होती है जब लेखक अपनी जीवनी स्वयं लिखता है, यानी अपने बारे में लेखक स्वयं लिख रहा होता है तो वो होती है जी मतलब कि आत्मकथा। तो इसमें कलम का सिपाही कौन लिख रहा है? अमृत राय लिख रहे हैं। अमृत राय कौन है? प्रेमचंद जी के लड़के हैं। अर्थात प्रेमचंद जी के पुत्र ने, अमृत राय जी ने लिखा है प्रेमचंद जी की जीवनी को, ठीक है, मतलब प्रेमचंद जी की आत्मकथा को, तो इसीलिए प्रेमचंद जी की आत्मकथा नहीं है, वो जीवनी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, देखेंगे सभी लोग। अगला प्रश्न है कि तीस बरस का साथी नामक संस्मरण किस साहित्यकार के जीवन से संबंधित है। देखिए इस सभी पर मैंने विस्तार से चर्चा करी, आप देख लीजिएगा। और मैंने बार बार ये बोला था कि आप कोई पाठ्यक्रम में जितने भी चीज़ें संकलित हैं उनके लेखक के नाम और मतलब वो कौन सी विधा की रचना है, इसको जरूर ध्यान रखेंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है। तीस बरस का साथी नामक संस्मरण किस साहित्यकार के जीवन से संबंधित है भाई? तो ये जो साहित्य से संबंधित है खास करके तीस बरस का साथी, ये किसने लिखा है भाई? ये लिखने का प्रयास किया है, किसने लिखा है बाबू? इसको लिखा है, मतलब ये लिखा तो है अमृतलाल नागर ने, लेकिन ये खास करके तीस बरस का साथी संबंधित है रामविलास शर्मा के जीवन से, मैंने बताया भी था आपको, ठीक है। तो रामविलास शर्मा जी के जीवन से संबंधित है तीस बरस का साथी नामक संस्मरण, लिखा किसने अगर पूछा था तो आप बताते कि अमृतलाल नागर का है। तो जिन्होंने भी सी लगाया है उनका करेक्ट आंसर है, बाकी का गलत है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखने का प्रयास। छठवां प्रश्न आपका है, देखिए गिल्लू रेखा चित्र महादेवी वर्मा की किस पुस्तक में संकलित है, बताएँ। गिल्लू रेखा चित्र जो है ये महावर्मा महावर्मा जी की एक पुस्तक है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है भाई, उसका नाम क्या है? उसका नाम है मेरा परिवार। मेरा परिवार जो पुस्तक है इस पुस्तक में संकलित है गिल्लू रेखा चित्र, ठीक है। समझ में आ गई बातें। आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका है सात नंबर, देखेंगे सभी लोग। अगला प्रश्न आपका आ चुका है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो आप सभी को पता होगा फोर्ट विलियम कॉलेज की जो स्थापना हुई थी वो 10 जुलाई अठारह सौ ईस्वी को हुई थी। ऑप्शन नंबर ए जिन छात्र छात्राओं ने लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, आठवां नंबर प्रश्न है, देखिएगा बहुत ज़बरदस्त प्रश्न आ चुका है। आचार्य रामचंद्र शुक्ला में से, मतलब आचार्य रामचंद्र शुक्ला निम्न में से किस रचना को हिंदी में खड़ी बोली गद्य की पहली रचना मानते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? इसको आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी की बात की है तो उन्होंने चंद छंद वर्णन की महिमा, ये किसने लिखा है? मुंज या भोज ने लिखा है। तो इस रचना को आचार्य रामचंद्र शुक्ला खड़ी बोली गद्य की पहली रचना मानते हैं, जबकि बाकी लोग गोरा बादल की कथा को भी मानते हैं, ठीक है। ये बात ध्यान रखें। लेकिन इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, जिन्होंने ए लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखेंगे, आपसे पूछा गया था कि शेक्सपियर का टेम्पेस्ट का प्रभाव निम्न में से किस हिंदी कहानी पर देखा जा सकता है। तो आपको मैं बता दूं कि हिंदी कहानी खास करके जो है जिसको मतलब कि बहुत सारे लोग हिंदी की पहली कहानी मानते, खास करके आचार्य रामचंद्र शुक्ला इंदुमती कहानी जो है किशोरी लाल गोस्वामी की, इसको हिंदी की पहली कहानी माना जाता है। तो लोगों ने इस पर तर्क दिया अपना कि ये शेक्सपियर का एक रचना है टेम्पेस्ट, उसका एक प्रकार से ये अच्छा अनुवाद है, यानी कि उसी का एक प्रकार से अनुवाद की गई है रचना इंदुमती, ठीक है, यानी इसकी मौलिकता पर सवाल उठे। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आपको करना क्या है, आपको यही लगाना option number C Indumati. Clear. इसको मैंने जब कहानी वाला चैप्टर पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने विस्तार से समझा दिया था। कहानी का जब विकास मैं पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने विस्तार से हर एक चीज़ों के बारे में, कहानी की कौन सी पहली कहानी है उसको भी बता दिया था, और किन किन विद्वानों ने कौन कौन से तर्क दिए हैं, और खास करके यह विद्वान किस विद्वान ने इस, इस तर्क को दिया था, इन सभी चीज़ों को बताया है। तो अगर आपको कोर्स लेना है hindi sahitya का तो आप कोर्स ले सकते हो, कोर्स अवेलेबल है, अभी भी आप कोर्स पढ़ सकते हो पूरा, ठीक है। उसमें पीडीएफ वगैरह भी आपको मिलती है। इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आपको व्हाट्सअप करना। जैसे ही आप व्हाट्सअप करोगे तुरंत आपके पास आप लिखोगे कि सर जी हमको hindi sahitya BA 3rd Semester का कोर्स चाहिए, मैं एक क्यू आर कोड आपके पास सेंड करूंगा, उस पर आपको मात्र सौ रुपये पे करके गूगल पे, फ़ोन पे जो कुछ भी आप चलाते हैं उससे आप सौ रुपये सेंड करेंगे उस क्यू आर कोड पर, और तुरंत उसके बाद में आपको पी डी एफ और जो भी अभी तक क्लासेस चल चुकी हैं उसकी लिंक आपको सेंड कर दी जाएगी। ओके, पूरा कोर्स hindi का आपको मिलेगा, बाकी आपके चैनल पर अवेलेबल है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आप देखिए लीजिएगा। अगला प्रश्न ग्यारह वर्ष का समय कहानी के रचनाकार कौन है? तो ग्यारह वर्ष की कहानी का समय मतलब ग्यारह वर्ष का समय, इस कहानी को स्वयं आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने लिखा है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने बी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न है सरस्वती पात्रिका के संपादक कौन थे? सरस्वती पात्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी लगा दीजिएगा, करेक्ट आंसर बी ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, आचरण की सभ्यता निबंध के रचनाकार कौन है? सब प्रश्न मैंने बताया, एक भी प्रश्न इनमें से ऐसा नहीं जो मैं नहीं बताया होऊंगा। मॉडल पेपर ही अगर आपने देखा होगा या मेरा कल वाला वीडियो, परसों वाला वीडियो देखा होगा आप लोगों ने, जो दो घंटे का लाइव दिया था महामैराथन या महासंग्राम वीडियो, उसमें मैंने पूरी जानकारी दे दी है और निश्चित तौर पर दो घंटे में आप संपूर्ण hindi समझ पाएंगे उसमें। देखिए अगला प्रश्न क्या है, आचरण की सभ्यता निबंध के रचनाकार कौन है? तो आचरण की सभ्यता निबंध के रचनाकार कौन है भाई? सभी को पता होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल Sardar Purna Singh right answer, A option इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, मैला आंचल जो है ये किसकी रचना है? फणीश्वर नाथ रेणु की है। मैला आंचल किसकी रचना है? फणीश्वर नाथ रेणु, ऑप्शन डी में दिए हैं, करेक्ट आंसर होंगे। अगला प्रश्न आप देखिएगा, ऋण जल धन जल किस राज्य से, मतलब किस राज्य के सूखा और बाढ़ का चित्रण करता है? आपको पता होगा जो है ऋण जल धन जल जो है ये बिहार राज्य से रिलेटेड है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी लग जाएगा। तो चौदह में करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते, जिन्होंने डी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट है। पंद्रहवां प्रश्न आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, आ चुका है। निम्न में से वैसे ये सारे के सारे प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट ही है, आदत हो गई है मेरी कहने के लिए, क्योंकि जो प्रश्न मुझे अच्छा लगता है उसको मेरा निकल जाता है। तो मॉडल पेपर में आपने देखा होगा इन सभी प्रश्नों पर हमने चर्चा करी थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट बोला भी था, सब का सब आ गया, पूरा पेपर फंसा दिया हमने। तो आप ये विश्वास मान करके चलो कि हर एक सब्जेक्ट में ऐसा ही होने वाला है। आप आसानी से जा करके जो हमारे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर हैं उनको एक बार देख लीजिएगा। देखिए निम्न में से कौन मार्क्सवादी आलोचक नहीं है? देखिए इनमें से शिवदान सिंह मार्क्सवादी आलोचक हैं, रामविलास शर्मा भी हैं, नामवर सिंह जी भी हैं, ठीक है। तो इसका इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? इसका नंददुलारी वाजपेयी आप लगा सकते हो, ऑप्शन नंबर इसका बी, यानी इन पर गांधीवाद का प्रभाव आपको दिखाई पड़ता है नंददुलारी वाजपेयी पर। ओके, अगला प्रश्न आप देखेंगे, उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? उसने कहा था कहानी लिखा है चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। और बीएचयू के सिलेबस में भी ये कहानी शामिल है एमए के पाठ्यक्रम में। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद का नहीं है? देखिए, गोदान है, रंगभूमि है, कर्मभूमि भी है। गुनाहों का देवता जो है ये किसका है? गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती का। तो ऑप्शन नंबर क्या लगाओगे आप? ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिए, करेक्ट आंसर होगा। सत्रहवें का डी जिनका भी आया उनका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न था, hindi का वाल्टर स्कॉट किसे कहा जाता है? तो वृंदावन लाल वर्मा जी को कहा जाता है hindi का वाल्टर स्कॉट। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और एक प्रश्न, एक जो है आप लोगों की त्रुटि हो गई थी उसमें, आपको बता दूं जब मैं पढ़ा रहा था तो उसमें हमने इनके जन्म के बारे में, मतलब इनकी मृत्यु के बारे में बोल दिया था कुछ, ठीक है, थोड़ा सा उसमें आप संशोधन कर लीजिएगा, क्योंकि उनकी मृत्यु जो हुई थी, वृंदावन लाल वर्मा जी की मृत्यु के बारे में मैंने बोल दिया था कि तेईस जनवरी को हुई थी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, लेकिन इनकी मृत्यु हुई थी तेईस फरवरी को और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी। जन्म हुआ था नौ जनवरी अठारह सौ नवासी को मऊरानी झांसीपुर में। ठीक है, ये बात थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, इसको थोड़ा सा आप करेक्ट कर लीजिएगा। उसमें मैंने वीडियो में बोल दिया था, ठीक है, वो किताब में थोड़ा सा गलत मिसप्रिंट था, तो इस पर मैंने जो है देखा कि ये क्या हो गया, उस तो जल्दी में पढ़ा रहा था, फ्लो फ्लो में आपके आपको बता दिया, लेकिन मुझे लगा कि भाई ये जो है थोड़ा सा मुझे मतलब रियलाइज हुआ कि यार मैंने क्या बोल दिया, तो मैंने सोचा वीडियो डिलीट करेंगे फिर दिक्कत हो जाएगी, और इसीलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे जन्म मृत्यु तो ज़्यादा पूछी नहीं जाती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, चूँकि क्या होता है कि अब आप लोग तो इंटर के छात्र हो नहीं, बड़े हो गए हो, तो जन्म मृत्यु का उतना ज़्यादा महत्व नहीं होता है, और आगे चल करके एम ए में करेंगे तो जन्म वन्म से कभी प्रश्न आपके नहीं आते हैं। अगला प्रश्न है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का क्या नाम था? तो इनके बचपन का नाम मनु था, मैंने आपको बताया था, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न, झांसी की रानी उपन्यास किस पात्र के साथ आरंभ होता है? तो किसके साथ आरंभ होता है भाई? देखें, ये जो प्रारंभ होता है नाना के साथ प्रारंभ होता है। किसके साथ? नाना के साथ प्रारंभ होता है। उसके बाद में फिर दो लोग रहते हैं, फिर बाद में मनु भी आती है, मतलब कि झांसी की रानी के बारे में भी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसका सी ज़्यादा बेटर तरीके से आपका सही होगा। ठीक है, तो C option is right answer in this question. Next प्रश्न आपका, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, देखेंगे सभी लोग। वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई, इतने मेहनत करके आपके परीक्षा के प्रश्न पत्र को सॉल्व करवा रहा हूँ, कोई ऐसा नहीं होगा जो कि आपके लिए इस प्रकार से मेहनत करता होगा। मैं आपको बता दूं कि मैं आपके पेपर को सॉल्व करवा रहा हूं, ऐसे इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट के पेपर को सॉल्व करवाने का प्रयास किया जाएगा। बस आप लोग पेपर हमारे नंबर पर भेज दीजिएगा, पीडीएफ बना करके भेजेगा। जिस बच्चे ने मेरे पास भेजा है पीडीएफ बना करके, बिल्कुल क्लियर पीडीएफ बना करके भेजा, ऐसे आप लोग सीरियल से फोटो खींच करके और पीडीएफ बना करके फिर हमारे पास भेज दीजिएगा। ठीक है, एकदम सीरियल से पीडीएफ बना करके भेज देंगे तो उससे ज़्यादा बेटर तरीके से आपको मैं जो है हल करवा करके तुरंत समझा दूंगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, लक्ष्मीबाई को वह पत्र किसने ला करके दिया था जिसमें क्रांति का संदेश, यानी कौन सी क्रांति? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संदेश था। जब आप पढ़ेंगे इसको तो मैंने बताया था कि पढ़ लीजिएगा, तो उसमें आपको किसने दिया था ला करके भाई? तो इसको दिया था, किसने ला करके दिया था? करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी लोग बता रहे हो, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका सी ऑप्शन, तात्या ने ला करके, न तात्या ने बताया था। वैसे मोतीबाई जो थी इनकी संदेश वाहिका थी, वो भी इनका सूचना लाया करती थी, लेकिन तात्या ने आकर के लक्ष्मीबाई को पत्र दिया था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका आ चुका है कि बुंदेलखंड के रजवाड़े बुझे हुए दीपक है, उनमें तेल है परंतु लौ नहीं, यह किसका कथन है? तो यह स्वयं रानी का कथन है। किसका कथन है ये? ये स्वयं रानी का कथन था। रानी ने कहा, क्या कहा? बुंदेलखंड के रजवाड़े बुझे हुए दीपक हैं, उनमें तेल है परंतु लौ नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, झांसी की रानी किस प्रकार का उपन्यास है? तो झांसी की रानी मैंने बार बार बताया आपको, ऐतिहासिक उपन्यास। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने भी डी लगाया उनका एक नंबर आपका तैयार हो गया, एक नंबर का है और ज़्यादा तैयार होगा। अगला प्रश्न है, रानी लक्ष्मीबाई का विवाह किसके साथ हुआ था? तो गंगाधर राव जी के साथ हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। ये सब प्रश्न मैंने बताया है, विस्तार से सभी पर चर्चा करी है, आप लोगों को पता होगा। ये वृंदावन लाल वर्मा का जो ये उपन्यास है आपका झांसी की रानी, इस पर मैंने चर्चा करी, इसका सारांश भी आपको बता रखा है मैंने यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में। अगला प्रश्न क्या है कि झांसी की रानी उपन्यास के रचनाकार कौन है? झांसी की रानी उपन्यास के रचनाकार कौन है भाई? झांसी की रानी उपन्यास के रचनाकार कौन है? वृंदावन लाल वर्मा। देखिए कैसे प्रश्न पूछा जा रहा है, ये हल्के प्रश्न मैंने बताया था कि इसे लगभग तीस प्रश्न आपके हल्के, बिल्कुल हल्के आएंगे, ठीक है, जो आपके सिलेबस से ही रिलेटेड होंगे, इसीलिए सिलेबस में बार बार बोलता था, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है कि सन अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में रानी लक्ष्मीबाई का सहयोग किसने किया था? तो किसने किया था? तात्या टोपे ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न है पंच परमेश्वर कहानी किसने लिखा है? तो पंच परमेश्वर कहानी आप सभी को पता होगा भाई, आपके सिलेबस में है, प्रेमचंद जी की कहानी है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं बताता था कि अपने सारे सिलेबस की जितनी कहानी है उन सभी के बारे में जान लीजिए, किसने लिखा है और किस विधा की रचना, जितनी भी रचना आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ठीक है। अगला प्रश्न है, क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे? क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे, यह कथन किस कहानी से है? तो यह कथन किस कहानी से भाई? यह कथन जो है, यह कथन था कि किस कहानी का है ये? ये पंच परमेश्वर कहानी का ही है। किसका है? पंच परमेश्वर का। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, उनतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, पाजेब कहानी के लेखक कौन है? तो आप सभी को पता होगा आपके पाठ्यक्रम में पाजेब कहानी है, जैनेन्द्र कुमार ने लिखा पाजेब कहानी। देखिए किस प्रकार से प्रश्न इतने हल्के पूछे जा रहे हैं, इन सभी को तो मैंने बीस बीसों बार बताया कि इन सभी चीज़ों को रट लीजिएगा। अगला कहानी देखो, गैंग्रीन कहानी अन्य किस नाम से प्रकाशित है? ये भी मैंने आपको बताया था कि रोज कहानी है, गैंग्रीन कहानी को ही रोज कहानी से बाद में प्रकाशित किया गया, मतलब कि ये अन्य कहानी का नाम गैंग्रीन और रोज कहानी एक ही कहानी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं, इकतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, गैंग्रीन कहानी का प्रमुख पात्र का नाम बताएं। तो मालती और माहेश्वर है, तो माहेश्वर इसमें दिख नहीं रहा है, मालती, वैसे मालती ही इसकी नायिका या नायक बोल सकते हो आप, मालती जो है इसकी लीड रोल में है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, और किसकी कहानी भाई जो है रोज कहानी, तो अज्ञेय जी की है। किसकी है? अज्ञेय जी की है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पर्दा कहानी के लेखक कौन है भाई? पर्दा कहानी के लेखक कौन है? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। पर्दा कहानी के लेखक हैं आपके यशपाल। कौन है पर्दा कहानी के लेखक? यशपाल है, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको सिलेबस थोड़ा सा बता दूं, सिलेबस में आपको क्या क्या पढ़ना है भाई। सिलेबस में अगर खास करके आपको बताऊं तो सिलेबस में देखिए पंच परमेश्वर कहानी, देखिए झांसी की रानी उपन्यास आपको पढ़ना है, वृंदावन लाल वर्मा का है।
पंच परमेश्वर कहानी पढ़नी प्रेमचंद का है, पाजेब कहानी जैनेन्द्र का है, गंगरीन कहानी अज्ञेय का है, पर्दा कहानी यशपाल का है, तीसरी कसम कहानी फणीश्वरनाथ रेणु का है, पिता कहानी ज्ञान रंजन का है, ठीक है। हिंदी नाटकों की बात की जाए तो एक नाटक शामिल है ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद का है। दो एकांकियां हैं, एक तो दीपदान एकांकी है, किसकी है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा की। एक एकांकी है आपकी लक्ष्मी का स्वागत, किसकी है? उपेंद्र नाथ अश्क की है, ठीक है। यहाँ तक होगा। इसके बाद में हिंदी निबंधों की बात की जाए तो भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है, यह भी एक निबंध है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा है। मित्रता निबंध आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी का है। अशोक के फूल निबंध है, वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है, हिंदी निबंध है, ठीक है। इसके अलावा उत्तरा फाल्गुनी के आसपास यह भी एक निबंध है जो कि आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, कुबेर नाथ राय ने लिखा है। तुम चंदन हम पानी, यह भी एक निबंध है, डॉक्टर विद्यानिवास मिश्रा ने लिखा है। तो ये आपके पांच निबंध लगभग शामिल हैं आपके पाठ्य पाठ्यक्रम में। इसके अलावा एक रेखा चित्र शामिल है, गिल्लू नाम का रेखा चित्र है, महादेवी वर्मा ने लिखा है, वो शामिल है। संस्मरण आपके पाठ्यक्रम में शामिल है, तीस बरस का साथी, ठीक है, रामविलास शर्मा ने लिखा है। जीवनियन शामिल है, कलम का सिपाही, किसने लिखा है? अमृत राय ने लिखा है, ठीक है। रिपोर्ताज आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ऋण जल धन जल, फणीश्वरनाथ रेणु ने लिखा है। एक व्यंग शामिल है, भोला राम का जीव, हरिशंकर परसाई ने लिखा, आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। इसके अलावा एक यात्रा वृत्तांत संकलित है, मेरी तिब्बत यात्रा, राहुल सांकृत्यायन का है। एक डायरी संकलित है, एक लेखक की डायरी, मुक्तिबोध यानी गजानन माधव मुक्तिबोध ने लिखा है। इसके अलावा इंटरव्यू एक शामिल है, मैं इनसे मिला, श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी से मिले थे, पदम सिंह शर्मा कमलेश, पदम सिंह शर्मा कमलेश ने इसको प्रकाशित करवाया है। तो ये इंटरव्यू आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, मैं इनसे मिला। इसके अलावा एक आत्मकथा अंश आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, जूठन, जो कि ओम प्रकाश वाल्मीकि का है, दलित विमर्श से रिलेटेड है, ठीक है। ये सब चीज़ें जान लीजिए। और यही सब चीज़ों से लगभग आपके जो है लगभग पंद्रह से बीस प्रश्न आपके लगभग सिलेबस से ही आपके आए हैं। और हर वीडियो में मैं सिलेबस शुरुआत में पूरा एक बार पढ़ करके आपको सुनाता था ताकि आपको सिलेबस ध्यान में हो जाए, दिमाग में पड़ जाए। तो पर्दा कहानी किसका बाबू? यशपाल का है। पर्दा कहानी किसका है? यशपाल का है, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं आपका। देखिए अगर मान लेते हैं आपको पता भी नहीं तो यहाँ पर देखिए यशपाल की कहानी पर्दा में पर्दा किस बात का प्रतीक है, यहाँ दें तो पूरा पेपर पढ़ लेंगे तो वैसे तीन चार प्रश्न आपका हल हो जाएगा। तो पर यशपाल की कहानी पर्दा में पर्दा जो है किस बात का प्रतीक है? तो भाई ये झूठे सम्मान का प्रतीक है, ठीक है, झूठे सम्मान का प्रतीक है। ऑप्शन नंबर डी लगाएंगे, जिन्होंने डी लगाया उनको बिल्कुल नंबर मिला होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका है तीसरी कसम कहानी आपने पढ़ी होगी, तीसरी कसम का दूसरा नाम क्या है? मारे गए गुलफाम, ठीक है। तीसरी कसम में हीरामन जो है ये नायक है, हीराबाई जो है नायिका है। कौन सी लोक गाथा सुनाई थी? हीरामन ने हीराबाई को अपनी गाड़ी में बैठाया था। हीराबाई जो है नर्तकी है, नौटंकी में डांस करने वाली है, ठीक है। और हीरामन जो है गाड़ी चलाने वाला बैलगाड़ी चालक है। तो वो उसकी बैलगाड़ी में बैठ करके जा रही होती है, आ रही होती है और नौटंकी करने के लिए। और उसी समय जो होता है हीरामन जो होता है उसको एक गाना सुनाता है, महुआ घटियारिन का गाना सुनाता है। तो ऑप्शन नंबर ये ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, तीसरी कसम कहानी का नायक कौन है? तीसरी कहानी जो तीसरी कसम कहानी इसका नायक है हीरामन, ये बात ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अच्छा तीसरी कसम कहानी किसकी है ये बताओ भाई, तीसरी कसम कहानी किसकी है? तो फणीश्वरनाथ रेणु जी के, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, पिता कहानी के रचनाकार कौन है? तो पिता कहानी किसने लिखा है? ज्ञान रंजन की कहानी, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न, ध्रुव स्वामिनी नाटक का प्रकाशन कब हुआ? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। ध्रुव स्वामिनी नाटक का प्रकाशन कब हुआ था? मैंने आपको बार बार बताया था कि ध्रुव स्वामिनी नाटक का प्रकाशन जो हुआ था 1933 में, यानी 1933 में हुआ था ध्रुव स्वामिनी नाटक का प्रकाशन। तो सैंतीस नंबर का करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? सैंतीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे, ध्रुव स्वामिनी नाटक जो है, ध्रुव स्वामिनी नाटक इतिहास के किस कालखंड से संबंधित है? तो ये गुप्त वंश से संबंधित है, ठीक है, गुप्ता पीरियड से। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर है। जिन्होंने सी लगाया उनका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था एग्जाम में कि जयशंकर प्रसाद का नाटक ध्रुव स्वामिनी कितने अंक में लिखा गया है? तो जयशंकर प्रसाद जी का जो नाटक है ध्रुव स्वामिनी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ये तीन अंकों का एक नाटक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। जिनका भी सी लगाया उन्होंने उनको नंबर मिला है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न चालीसवां नंबर, निम्न में से कौन ध्रुव स्वामी नाटक का पात्र नहीं है इनमें से? देखिए, कोमा एक पात्र है, ठीक है, कोमा भी पात्र है, रामगुप्त भी पात्र है, मंदाकिनी भी पात्र है, देवसेना नहीं पात्र है। भाई देवसेना कोई पात्र नहीं ध्रुव स्वामी नाटक की, ये बात आप ध्यान रखेंगे। देवसेना जो है ये कौन है? ये बाहुबली की, आपको पता होगा बाहुबली मूवी में देवसेना होती नहीं है, ठीक है, तो वो देवसेना जो है ये, यही ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आपका होगा देवसेना, ये जो है ध्रुव स्वामी नाटक का पात्र नहीं, बाकी सारे पात्र हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, पात्र परिचय मैंने तो सबके बता दिए थे। अगला प्रश्न है, पुरुषों ने स्त्रियों को अपनी पशु संपत्ति समझकर उन पर अत्याचार करने का जो अभ्यास बना लिया है वह मेरे साथ नहीं चल सकता। उपर्युक्त पंक्तियाँ किस रचना से उद्धृत हैं? तो ये पंक्तियाँ बाबू किससे हैं? ध्रुव स्वामी नाटक से ही रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है। ध्रुव स्वामी नाटक के किस पात्र का यह कथन है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, इन प्रश्नों को आप एकदम से रट लीजिएगा। तो ये किस पात्र का कथन है भाई? इसको कहा था किसने? शकराज ने कहा था, ठीक है, शकराज ने कहा था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने बी लगाया उनको एक नंबर मिल गया, ठीक है, एक नंबर से अधिक ही मिलेगा। अगला प्रश्न हम देखने का, चूंकि पचासी प्रश्न करने पचहत्तर नंबर का पेपर है। अगला प्रश्न है, स्त्री का सम्मान नष्ट करके तुम जो अपराध करोगे उसका फल अच्छा ना होगा, यह किसका कथन है? यह कथन किसका था? यह कथन किसका है भाई? इस कथन को कहा था आचार्य मिहिर देव ने। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने ए लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न आपका आया था, अगला प्रश्न देखेंगे, और मेरा प्यार मेरा स्नेह सब भुला दोगी, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसने कहा था? यह कथन कहने वाले मतलब किसने किसने कहा था? ये कथन भी शकराज का है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, शकराज ने कहा था। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के लेखक कौन है? देखें सिलेबस से प्रश्न आ रहा है, डायरेक्ट सिलेबस से। तो लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के लेखक कौन है भाई? लक्ष्मी का स्वागत एकांकी किसने लिखा है? किसने लिखा है? उपेंद्र नाथ अश्क की है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ओके, किसकी है? उपेंद्र नाथ अश्क की है। और एक एकांकी और आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने लिखा है दीपदान। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं, देखिए दीपदान से प्रश्न आ चुका है आपका। अगला प्रश्न क्या है कि प्रश्न आपका बड़ा ही अच्छा प्रश्न है, खास करके एक मिनट, प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से किस रचना में पन्ना धाय के अभूतपूर्व त्याग और बलिदान की ऐतिहासिक गौरव गाथा का चित्रण किया गया है? तो भाई आपको पता होगा दीपदान में ही, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, मैंने विस्तार समझाया भी है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ला के निबंध संग्रह का क्या नाम है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ला का जी, जी का जो निबंध संग्रह है चिंतामणि, वो तीन भागों में प्रकाशित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी लगाएंगे, चिंतामणि। अशोक के फूल किसका है? अशोक का फूल जो है ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। भारत दुर्दशा जो है इनका है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला आपका प्रश्न आ चुका है, भारतवर्ष उन्नति कैसे हो सकती है, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की रचना है, तो निबंध है एक। तो भारतेंदु जी ने भारतीयों की तुलना किससे की है? तो एक रेलगाड़ी से करी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी बताया है। अगला प्रश्न, और कहा कि इस रेलगाड़ी का इंजन है और वही इंजन खराब है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप देखेंगे, मतलब कहा कि बिना इंजन के रेलगाड़ी नहीं चल सकती, उसी प्रकार से भारतीयों को एक रेल एक इंजन की आवश्यकता है। देखिए भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है, निबंध जो है भारतेंदु ने किस शहर में भाषण देने के लिए लिखा था? तो ये बलिया जिले में भाषण देने के लिए लिखा था, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उनचास का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसका बी। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका है पचासवां नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा निबंध बलिया भाषण के रूप में लिखा गया। देखिए दोनों प्रश्न एक दूसरे से रिलेटेड हैं, तो ये कौन सा निबंध है, भारत और सुन्नत कैसे हो सकती है, ये बलिया भाषण के रूप में लिखा गया था, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, इक्यावन नंबर प्रश्न है कि मित्रता निबंध में लेखक ने जीवन की औषधि किसे बताया है? तो मित्रता निबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने जीवन की औषधि बताया है विश्वास पात्र मित्र को, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। अगला प्रश्न यानी बावन नंबर प्रश्न है, कौन सा निबंध संग्रह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है इनमें से? देखिए कुटज उनका है, आलोक पर्व उनका है, अशोक के फूल भी उनका है, चिंतामणि जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी का है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन छात्र छात्राओं ने सी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। अगला प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न है, तुम चंदन हम पानी निबंध के अनुसार चंदन घिसते घिसते क्या घिस जाता है भैया? चंदन घिसते घिसते आपका हाथ या पत्थर, इन दोनों में से आपका दो चीज़ करेक्ट आंसर हो सकता है। इनमें आपका देखिए अब एग्जामिनर क्या मानता है, तो ये पत्थर भी हो सकता है, पत्थर राइट आंसर हो सकता है, ठीक है, पत्थर is right answer, A option होगा। इस प्रश्न में थोड़ा सा संदेह है मुझे लग रहा है, बाकी सारे आपके बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है या सूक्ति किस निबंध से रिलेटेड है? तो ये मित्रता निबंध में आचार्य शुक्ला जी ने कहा था कि कुसंग का जो ज्वर होता है ये सबसे बड़ा भयानक होता है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा, यानी कुसंगति बहुत बुरी चीज़ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यानी संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जाए।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी से रिलेटेड है। प्रश्न है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध इनमें से कौन सा है? तो अशोक के फूल उन्हीं का है, कुटज भी इनका है, साहित्य सहचर भी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का ही निबंध है। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, ये सारे के सारे रचनाएँ निबंध है, वो भी किसके? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की। ओके, जिन्होंने डी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखने का प्रयास करेंगे, अशोक के फूल निबंध के लेखक कौन है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है ये कौन है? अशोक के फूल निबंध के लेखक है। क्लियर, ऑप्शन नंबर ए, जिन्होंने ए लगाया उनका करेक्ट आंसर है। तो छप्पन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? A option. अगला प्रश्न देखेंगे, पथ के साथी की रचना मतलब किसकी है? पथ के साथी जो रचना है किसकी है? तो पथ के साथी किसकी है भाई? सभी को पता होगा बिल्कुल। पथ के साथी किसकी है भाई? महादेवी वर्मा जी की रचना है पथ के साथी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, देखेंगे मंटो मेरा दुश्मन संस्करण, बताएं संस्मरण जो है मंटो मेरा दुश्मन, मैंने बताया था जब संस्मरण पढ़ाया था, मतलब संस्मरण क्या, कल की वीडियो में मतलब परसों की वीडियो में मैंने इस बात का जिक्र किया था और विस्तार से चर्चा करी थी कि मंटो मेरा दुश्मन संस्मरण के लेखक कौन है। तो मंटो मेरा दुश्मन इस संस्मरण के लेखक कौन है भाई? तो इसको लिखा था उपेंद्र नाथ अश्क जी ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, जिन्होंने सी लगाया उनको बिल्कुल नंबर मिला। अगला प्रश्न है उनसठ नंबर देखेंगे, तीस बरस का साथी किस विधा की रचना है? तीस बरस का साथी जो है किस विधा की रचना है भाई? तीस बरस का साथी जो है ये किस विधा की रचना है? ये संस्मरण विधा की रचना है। ठीक है, तीस बरस का साथी, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, एक साहित्यिक की डायरी। देखिए प्रश्न क्या है आपका, एक साहित्यिक की डायरी ये किसकी है भाई? एक साहित्यिक की डायरी बताने का प्रयास करेंगे फटाफट से। एक साहित्यिक की डायरी किसकी है? मुक्तिबोध की। गजानन माधव मुक्तिबोध ने लिखा है डायरी विधा की रचना। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है इकसठ नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। इकसठ नंबर प्रश्न भी बड़ा धाकड़ प्रश्न है आपका। देखें ये सभी विश्वविद्यालय की में आ सकते हैं ऐसे प्रश्न। ओके, और आपको बता दूं 2024 में जो छात्र छात्राएं आएंगे उनके लिए भी एक प्रकार से एक प्रतिदर्श तौर तरीके से एक मॉडल पेपर के तौर पर ये काम करेगा। 2024 के लिए, 23 के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न है अगला कि कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है इनमें से। देखिए अतीत की चलचित्र महादेवी वर्मा की रचना है और स्मृति की रेखाएं भी महादेवी वर्मा की है, पथ के साथी भी महादेवी वर्मा की है, माटी की मूर्तें जो है, माटी की मूर्तें ये किसकी रचना है? ये है भाई राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है माटी की मूर्तें, यानी इकसठ का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी ये महादेवी वर्मा जी की रचना नहीं है, ये किसकी रचना है? राम वृक्ष बेनीपुरी की। आगे बढ़ते हैं बासठ नंबर प्रश्न आपका अच्छा है, अभिनेता किसका महत्वपूर्ण तत्व है? देखिए अभिनेता जो है ये नाटक का महत्वपूर्ण तत्व है, बिना नाटक मतलब बिना अभिनय के नाटक की कल्पना भी नहीं की जा सकती, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न हम देखेंगे। अगला प्रश्न महादेवी वर्मा का जो रेखा चित्र है आपके पाठ्यक्रम में संकलित है गिल्लू, उसमें गिल्लू किसका नाम है? तो गिल्लू एक गिलहरी के बच्चे का नाम है, ऑप्शन नंबर इसका सी लगाएंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए कितने सरल प्रश्न आ रहे हैं और सारे प्रश्नों के उत्तर मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं आपको। अगला प्रश्न आपका रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? मैंने बताया था कि फ्रेंच भाषा का शब्द। देखिए आ गया प्रश्न, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए अगला प्रश्न आपका जूठन का संबंध किस विमर्श से है भाई? मैंने बोला था दलित विमर्श से है। देखिए दलित विमर्श से है। जूठन क्या है? आत्मकथा अंश है। किसने लिखा? ओम प्रकाश वाल्मीकि का। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपका है आत्मकथा की विशेषताओं में क्या मतलब कि निम्न में से क्या शामिल नहीं है इनमें से? देखिए व्यक्तिकता शामिल होती, प्रामाणिकता भी होनी चाहिए, तटस्थता भी होनी चाहिए आत्मकथा लिखते समय। काल्पनिकता का समावेश कम होना चाहिए, नहीं ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने बी डी लगाया उनका उनको एक नंबर मिल गया, ठीक है, एक नंबर से अधिक मिलेगा। तो मैं बार बार एक नंबर ही बोलता हूँ, आप उतना नाप जो कौन करेगा कितना मिलेगा, आधा आधा नंबर ये सब। चले अगला प्रश्न है समाचार का संवेदनात्मक विवरण किस विधा की विशेषता है बताइए। समाचार का संवेदनात्मक विवरण जो होता है रिपोर्ताज विधा की रचना, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये विशेषता रिपोर्ताज की। अगला प्रश्न है आपका अड़सठ नंबर प्रश्न देखेंगे, जिस रचना में किसी यात्रा विशेष का उल्लेख किया जाता है उसे किस विधा के अंतर्गत रखा जाता है? तो उसको यात्रा वृत्तांत बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी। ये सारे के सारे प्रश्न बड़े ही ज़बरदस्त थे और बहुत ही अच्छे प्रश्न थे, आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपकी परीक्षा अभी नहीं हुई है उसके लिए बेस्ट है। अगला प्रश्न है आपका, सभी दोस्तों के पास एक बार मैं हाथ जोड़ करके आपसे विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है, मैं आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत करता हूं, चाहे वो मॉडल पेपर के लिए हो चाहे आपकी Answer key के लिए हो, तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को कमेंट करके बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा, क्या अदर सब्जेक्ट की Answer key आपको चाहिए इसी प्रकार से, अगर चाहिए तो कमेंट करो कि भाई हाँ चाहिए, और लाइक करो वीडियो को, सभी दोस्तों के पास अपनी शेयर कर दो, जितने भी दोस्त हैं आपको सभी को दिखवा दो, सभी के पास वीडियो शेयर कर दो, उनसे लाइक करने के लिए बोलो, और अपने घर में जितने फ़ोन हैं आपके सभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, भले ही बेल आइकन को आप अलग वीडियो से अपने पापा के मोबाइल से सब्सक्राइब करें तो उसको बेल आइकन प्रेस ना करें ताकि उनके पास नोटिफिकेशन आ जाए, डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। लेकिन सब्सक्राइब सभी दोस्त मतलब अपने घर में सभी से करवा लीजिएगा। तो बताएं प्रतिदिन की घटनाओं के संकलन पर आधारित कौन सी hindi gadya विधा की रचना है? तो डायरी, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने डी लगाया उनका करेक्ट आंसर बिल्कुल है। अगला प्रश्न देखिए, पचहत्तर प्रश्न ही है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका क्या है देखेंगे सभी लोग, बहुत तीव्र गति से मैं बढ़ने का प्रयास कर रहा हूँ। प्रश्न आपका है मेरी तिब्बत यात्रा किसका यात्रा वृत्तांत है? देखें पंडित राहुल सांकृत्यायन जी का, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर। देखिए आपके पाठ्यक्रम में ही संकलित है सारी चीज़ें और आपसे इससे पूछ रहा है। देखिए ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा कौन सी है? देखिए जूठन जो इनकी आत्मकथा है आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा। कितने सरल प्रश्न है। अगला प्रश्न है ऋण जल धन जल किस साहित्यिक विधा की रचना है? देखिए ये भी आपके पाठ्यक्रम से रिलेटेड है। किस विधा की रचना है भैया, किस विधा की रचना है फटाफट से बताओ, ये तो बता ही सकते हो बिल्कुल। किसकी रचना है? रिपोर्ताज विधा की रचना है ऋण जल धन जल, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपका है हरिशंकर परसाई की रचना कौन सी है? देखिए हरिशंकर परसाई की रचना इनमें से कौन सी भाई?
देखिए विकलांग श्रद्धा का दौर, भोला राम का जीव, सदाचार की ताबीज, ये सब रचनाएं किसकी हैं? ये सब रचनाएं भाई हरिशंकर परसाई की हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, D option is right answer. अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आप देखेंगे, कलम का सिपाही किसकी जीवनी है? बताएं, कलम का सिपाही किसकी जीवनी भाई? तो प्रेमचंद जी की जीवनी है। कलम का सिपाही किसकी जीवनी है? प्रेमचंद जी की जीवनी है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो चौहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, लास्ट प्रश्न है आपकी परीक्षा में जो पूछा गया था। अगला प्रश्न है आपका, देखेंगे सभी लोग, पदम सिंह शर्मा की रचना मैं इनसे मिला किस विधा की रचना? देखो सिंपल सी प्रश्न है, इंटरव्यू है भाई। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी से मिले थे पदम सिंह शर्मा, वैसे बहुत सारे कवियों से मिले थे, पूरा मैंने बताया भी था परसों की वीडियो में, ठीक है, देख लीजिएगा उसको। तो पदम सिंह शर्मा जी की अगर बात की जाए, पदम सिंह शर्मा की रचना है मैं इनसे मिला, ये इंटरव्यू था, साक्षात्कार किया था निराला जी से, ठीक है। तो ये क्या है? एक जो है क्या है, इंटरव्यू है, साक्षात्कार है, ऑप्शन नंबर बी। जिन्होंने बी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट है। तो इस प्रकार से आपका पेपर सॉल्व हुआ, मैंने विस्तार से आपके पेपर को सॉल्व करवा दिया। निश्चित तौर पर ये ये पेपर आपका जो है हुआ था दो हज़ार बाईस तेईस की परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। सारे प्रश्नों के उत्तर को मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया। तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग आसानी से अपने उत्तर को पा गए हैं। अब आप अपना नंबर निकाल सकते हो कि मुझे कितना नंबर मिलेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। सारे के सारे प्रश्न का उत्तर मैंने बता दिया है। अब आप लोगों ने जिस तरीके से किया होगा उस तरीके से आपको नंबर मिलेगा, ये बात ध्यान रखेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात आपको क्या होती है कि आप एक बार ज़रूर ये वाला पोर्शन आप पूरा पढ़ लिए करें, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या भरना है, अनुक्रमांक आपको जो है अंकों में लिखना है, फिर अनुक्रमांक आपको शब्दों में लिखना है, ठीक है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिए। इनरोलमेंट आपको नंबर डालना है, कॉलेज का नाम आपको डालना है, ठीक है, सारी चीज़ें, सिग्नेचर आपको कक्ष निरीक्षक के सिग्नेचर होने इसमें, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर अंग्रेजी और हिंदी में सारी चीज़ें हैं और जो शेष निर्देश हैं वो उसके पीछे वाले पृष्ठ पर आपको मिल जाता है इसके बारे में, ठीक है, बात ध्यान रखेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ तीसरा कि प्रश्नों के उत्तर अंकित करने से पूर्व प्रश्न पुस्तिका तथा ओ एम आर उत्तर पत्र को सावधानीपूर्वक देख लें। दोषपूर्ण प्रश्न पुस्तिका जिसके, जिसमें कुछ भाग छपने से छूट गए हों या एक बार, मतलब एक प्रश्न जो है एक से अधिक बार छप गए हों या किसी भी प्रकार की कमी हो तो तुरंत उसको बदल लें। उसमें कुछ छेड़छाड़ की हुई यानी उसमें अगर आपने आंसर बिना आंसर कर दिया एक दो का तो फिर नहीं बदल जाएगा। तो एक बार पहले जब भी आपको प्रश्न पुस्तिका मिले एक बार आप खोल करके सारे प्रश्नों को देख लें कि प्रश्न आपके सही हैं या गलत है, उसके बाद में उसको बदल लें तुरंत, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से निर्देश हैं सारे के सारे। आपको पचहत्तर प्रश्न दिए गए, यहाँ पर आपको ज़्यादा फोकस करनी है। पचहत्तर प्रश्न आपको दिए गए हैं, परीक्षार्थी किन्हीं पचास प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं ओ एम आर पर। जो भी आपको पचास करेक्ट लग रहे हैं उन्हीं को पहले पहले छाड़ लीजिए, उसके बाद उनके उत्तर दे दीजिए, ठीक है। जो पच्चीस आपको नहीं आ रहे उनको छोड़ दीजिए, सिंपल सी बात है। और इनमें से पचास क्वेश्चन तो बड़े ही आसान आसान ही आए थे, सभी ने कर दिया होगा। लगभग हंड्रेड परसेंट नंबर आपके आने के चांसेस, हंड्रेड परसेंट नंबर आने के चांसेस है। एक आध दो परसेंट हो सकता है किसी का गड़बड़ा जाए, बाकी लगभग सब नब्बे के ऊपर जाएंगे। जितने लोगों ने मुझसे पढ़ा होगा सब नब्बे के ऊपर जाएंगे, यही मैं हंड्रेड परसेंट लिख रहा हूँ, सब नब्बे के ऊपर जाएंगे, ठीक है।
चले मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा इसी प्रकार से बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Good night, I love you सभी लोगों को गुड नाइट, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद भाई।